नमस्कार दोस्तों, digital Seva Gujarat चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि ब्राउज़र की हिस्ट्री, कुकीज कैसे डिलीट करें और Computer की उपयोग न आने वाली वेस्ट फाइल को कैसे डिलीट करें, जिससे ब्राउज़र और Computer में आने वाली एरर कम हो जाए और स्पीड भी बढ़ जाए। अपने Computer में मोजिला फायरफॉक्स को ओपन कर ले, फिर तीन डॉट है उस पर क्लिक करके सेटिंग पर क्लिक करें। अब तीसरे नंबर पर प्राइवेसी और सिक्योरिटी पर क्लिक करें। अब स्क्रॉल बार को नीचे स्क्रॉल करें। वहां आपको कुकीज कोर साइट डेटा लिखा हुआ है, उसकी लाइन में जहां क्लियर डेटा लिखा है उस पर क्लिक करें। अब आपको क्लियर का बटन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक करें। अब क्लियर नाउ पर क्लिक कर दे। अब आप देख सकते हैं कि डेटा क्लियर होना चालू हो गया है। थोड़ी देर वेट करें जब तक डेटा शून्य न हो जाए। आप देख सकते हैं कि डेटा जीरो हो गया है। इस तरह से आप मोजिला फायरफॉक्स के डेटा हिस्ट्री कुकीज डिलीट कर सकते हैं। अब आप गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर ले और आप वहां राइट साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करें। अब हिस्ट्री लिखा हुआ है उस पर क्लिक करें। आप कंट्रोल एच प्रेस करके भी ये ऑप्शन ओपन कर सकते हैं। अब क्लियर ब्राउजिंग डेटा पर क्लिक करें। अब आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक बेसिक और दूसरा एडवांस। हमें एडवांस पर क्लिक करना है और जहां लास्ट हवर लिखा हुआ है उस पर क्लिक करके ऑल टाइम सिलेक्ट करना है। नीचे दिए गए सब बॉक्स पर टिक मार्क कर दे। अगर आप पासवर्ड सेव रखना है तो वो बॉक्स पर क्लिक न करें, बाकी सभी बॉक्स में टिक कर दे और नीचे क्लियर डेटा पर क्लिक कर दे। इस प्रकार गूगल क्रोम ब्राउज़र की हिस्ट्री कुकीज डिलीट कर सकते हैं। अब है Computer की वेस्ट फाइल को कैसे डिलीट करना है वो देखते हैं। नीचे स्टार्ट बटन पर क्लिक करें और उसमें रन लिखे और डायरेक्ट विंडो बटन प्रेस करके आर प्रेस करने से रन खुल जाएगा। अब आप उसमें टैम्प लिखे और नीचे ओके पर क्लिक कर दे। अब जो फाइल दिखाई देती है उस सभी फाइल को कंट्रोल ए प्रेस करके सिलेक्ट करें और डिलीट कर दे। अब फिर से रन को ओपन करें और उसमें परसेंटेज और टैम्प फिर परसेंटेज लिखकर ओके कर दे और सभी फाइल को सिलेक्ट करके डिलीट कर दे।
जो फाइल डिलीट नहीं हो रही उसे छोड़ दे, क्योंकि वो प्रोग्राम चालू होने से वो डिलीट नहीं होगी। अब फिर से रन ओपन करें और उसमें प्रेफेच टाइप करें और उसकी सभी फाइल को सिलेक्ट करके डिलीट कर दे। इस प्रकार से हम Computer की वेस्ट फाइल को डिलीट कर सकते हैं। हम दूसरे एक प्रकार से भी वेस्ट फाइल डिलीट करना आपको बता रहे हैं। आप अपना my Computer open करें और उसमें सी ड्राइव पर राइट क्लिक करें। अब नीचे लास्ट में प्रॉपर्टी पर क्लिक करें। अब आप डिस्क क्लीनअप पर क्लिक कर दे। अब प्रोसेस शुरू होगी और आपके सामने वेस्ट फाइल का लिस्ट आ जाएगा और आपको सभी बॉक्स में टिक लगा देना है और नीचे ओके पर क्लिक कर देना है। अब डिलीट फाइल पर क्लिक कर देना है। अब सारी वेस्ट फाइल की डिलीटिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप अपने ब्राउज़र की और Computer की वेस्ट फाइल डिलीट कर सकते हैं और अपने Computer और ब्राउज़र की स्पीड को ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए हमारी digital seva gujarat चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।